गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। अपने टॉपिक चल रहा था इंट्रोडक्शन टू Agriculture, कृषि विज्ञान का परिचय, और उसमें हम बात कर रहे थे ब्रांचेज ऑफ Agriculture यानी कृषि विज्ञान की शाखाओं की, जिसमें आप सभी मेन ब्रांचेज बात कर चुके हैं, एग्रोनॉमी पढ़ चुके हैं और हॉर्टिकल्चर है वो भी पढ़ चुके हैं। उसके अलावा आप एनिमल हस्बेंड्री है वो भी पढ़ चुके हैं और इसके अलावा एक्वाकल्चर भी पढ़ चुके हैं। देखो एक्वाकल्चर चौथी मुख्य शाखा के रूप में 2019 से जोड़ा गया था। 2019 से पहले हम तीन ही मेन ब्रांचेस पढ़ते थे। एक तो कौन सी पढ़ते थे? एक तो पढ़ते थे एग्रोनॉमी, दूसरी हॉर्टिकल्चर और तीसरी एनिमल हस्बेंड्री। तो एक्वाकल्चर मैंने आपको लास्ट क्लास में करवाई थी। तो एक्वाकल्चर हम कब से मेन ब्रांचेज में जोड़े हैं? 2019। क्यों जोड़ने की जरूरत पड़ी भाई? मई 2019 से इसको जोड़ा। देखो भारत से Agriculture और एलाइड सेक्टर के यानी कृषि और संबंधित जो भी क्षेत्र है, यहां से जितना भी अपने देश से एक्सपोर्ट होता है उससे जो हमें पैसा मिलता है, निर्यात से जो हमें मूल्य प्राप्त होता है, एक्सपोर्ट वैल्यू जो मिलती है, वो सबसे ज्यादा हमें एक्वेटिक फूड से मिलती है, सी फूड से, यानी जलीय जो उत्पाद है उनसे सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट वैल्यू है मिलती है। भाई इतना तकड़ा राइजिंग सेक्टर है तो इसको फिर मेन ब्रांच में रखा जाए, सरकार ने ये निर्णय लिया और 2019 के अंदर जो एक्वाकल्चर है उसको किसमें शामिल कर लिया गया, जो मेन ब्रांच है उसके अंदर शामिल कर लिया गया था। तो एक्वाकल्चर तक मैं आप लोगों को बता चुका हूं। अब एक चीज में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक होता है पिसीकल्चर, एक होता है पिसीकल्चर, पिसीकल्चर। अब देखो पिसीकल्चर क्या होता है, गौर करिएगा, ये भी लेटिन शब्द है, कल्चर लग गया ना, आपको बताया हुआ है कल्चर वाले सारे शब्द कौन सी लैंग्वेज के, लेटिन, लेटिन भाषा के शब्द है। ये बना हुआ है पीसी प्लस कल्चरा से, इससे बना हुआ है पीसी प्लस कल्चरा से बना होता है। कल्चरा को आप कल्टस बोल, कल्चरा को आप क्या बोल देते हैं, कल्टस बोल देते हैं। पीसी का मतलब होता है फिश यानी मछली, और कल्चरा का मतलब होता है कल्टीवेशन यानी खेती करना। अब देखो शब्द का अर्थ अगर अपने देखें तो फिश कल्टीवेशन, फिश कल्टीवेशन यानी मछली की खेती करना पिसीकल्चर कहलाता है।
अब देखो मैंने एक्वाकल्चर में आपको क्या बताया था भाई, एक्वाकल्चर में अपने क्या करते हैं, जो भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, जो भी जलीय जीव है, चाहे वो पादप जगत से प्लांट किंगडम से आता है, चाहे वो एनिमल किंगडम जंतु किस वर्ग से आता है, सभी को पढ़ा जाता है, जिससे हमें प्रोडक्शन मिलता है, जिससे हमें लाभ मिलता है। एक्वाकल्चर में तो सभी आएंगे। पिसीकल्चर के अंदर सिर्फ और सिर्फ फिश का कल्टीवेशन पढ़ा जाता है, उसको हम पिसीकल्चर बोलते हैं। तो पिसीकल्चर है ना, वो एक्वाकल्चर की ब्रांच है। किसकी ब्रांच है? एक्वाकल्चर के। Agriculture की ब्रांच तो एक्वाकल्चर है, और एक्वाकल्चर में एक चीज आप पिसीकल्चर भी पढ़ते हैं। तो ये पिसीकल्चर और एक्वाकल्चर है। तो पिसीकल्चर में तो क्या है, सिर्फ और सिर्फ आप फिश पढ़ते हैं, मछलियां पढ़ते हैं, और एक्वाकल्चर में मछली प्लस और भी जो जलीय जीव है, चाहे वो फाइटोप्लैंक्टन है, पादप प्लवक है, चाहे वो और कोई एनिमल्स है, जिनसे हमें लाभ मिल रहा है, जिनसे हमें प्रोडक्शन मिल रहा है, उन सबको पढ़ा जाता है। तो हम बोल देंगे pisciculture is a branch of aquaculture in which study of fish rearing, management, production and marketing. यानी पिसीकल्चर है वो एक्वाकल्चर की वह शाखा है जिसमें मछली का पालन, मछली का प्रबंधन, मछली का उत्पादन और मछली का विपणन जिसमें पढ़ा जाता है वो पिसीकल्चर है। सीधा सा फिश कल्टीवेशन पढ़ा जाता है भाई, मछली की खेती उसको पढ़ा जाता है। तो ये पिसीकल्चर और एक्वाकल्चर में अंतर होता है। कई बार बच्चा क्या करता है, पिसीकल्चर को ये एक्वाकल्चर समझ लेता है, एक्वाकल्चर को ये पिसीकल्चर समझ लेता है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब हम बात करें अदर एंटरप्राइजेज या को एंटरप्राइजेज या कृषि विज्ञान की उपशाखाएं। उपशाखाओं में बात करें तो सबसे पहले स्टूडेंट्स अपने बात करेंगे एपीकल्चर। एपीकल्चर को हम देसी भाषा में बी कीपिंग भी बोल देते हैं। बी कीपिंग, बी कीपिंग को आप हिंदी में मधुमक्खी पालन भी बोलते हैं। क्या बोल देते हैं? मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन भी बोल देते हैं। अब एपीकल्चर, कोई कल्चर लगा हुआ है और कल्चर लगा हुआ है तो स्वाभाविक है कि लेटिन वर्ड है। कल्चर लगा हुआ है तो स्वाभाविक है कि कौन सी भाषा का शब्द है, लेटिन वर्ड है। अब वही दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, एक तो है जी एपिक और दूसरा है कल्चरा या कल्टस। एपिक का मतलब होता है बी, बी बोले तो मधुमक्खी, बी बोले तो अपने क्या बोल देंगे, मधुमक्खी बोलते हैं। और कल्चरा बोले या कल्टस बोले तो कल्टीवेशन यानी खेती करना। क्या होता है? खेती करना होता है। समझ रहे हैं आप इस बात को? चलिए तो देखो एपीकल्चर्स जो है वो लेटिन के दो शब्दों से मिलकर बना हुआ, एपिक प्लस कल्चरा या कल्टस। एपिक का मतलब होता है बी यानी मधुमक्खी, और कल्चरा या कल्टस का मतलब क्या होता है, खेती करना होता है। कल्चरा या कल्टस का मतलब खेती करना होता है। तो शब्द का अर्थ आपसे पूछ ली तो आप बोलेंगे बी कल्टीवेशन, मधुमक्खी की खेती करना क्या है, एपीकल्चर कहलाता है। शब्द का अर्थ है, वर्ड का मीन्स है। अब हम डेफिनेशन की बात करें तो क्या लिखेंगे भाई, हम लिखेंगे Apiculture is a sub branch of agriculture in which study of beekeeping and honey production, honey production, beekeeping and honey production, यानी एपीकल्चर कृषि विज्ञान की वह उपशाखा जिसमें मधुमक्खी पालन तथा शहद उत्पादन का अध्ययन किया जाता है, है ना। कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसमें मधुमक्खी पालन, जिसमें मधुमक्खी पालन व शहद उत्पादन का अध्ययन किया जाता है, शहद उत्पादन का अध्ययन किया जाता है, उसे एपीकल्चर कहते हैं, उसे एपीकल्चर कहते हैं। तो भाई ये देखो, आपको हिंदी में डेफिनेशन ठीक लगे, English में ठीक लगे, जिसमें भी ठीक लगे आप इसको पढ़ लीजिएगा, है ना। तो ये आपकी एपीकल्चर की डेफिनेशन हो जाती है। अब थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में हम देख लेते हैं मधुमक्खी किस किस प्रकार की होती है। देखो मेनली हम तीन या चार प्रकार की मधुमक्खियां देखते हैं। वैसे तो कई जाती हैं मधुमक्खी की, लेकिन जो हमारे से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है हम तो सिर्फ उसी की बात करेंगे ना। एक होती है एपिस सेराना, क्या नाम होता है? एपिस सेराना, जो जूलॉजिकल नेम है, वैज्ञानिक नाम है एपिस सेराना, या फिर आप इसे एपिस इंडिका भी बोलते हैं, एपिस इंडिका। इंडिका क्यों बोलते हैं अभी क्लियर कर देंगे आपको। एपिस इंडिका अंग्रेजी में आप इसे लिखें एपिस इंडिका, या फिर आप इसे एपिस सेराना इंडिका भी बोल देते हैं, एपिस वैज्ञानिक नाम लिखते समय ये न भूलें कि जब आप हाथ से लिख रहे हैं तो उसे अंडरलाइन जरूर करें, और टाइप करते हैं तब तिरछा इटालिक लिखें, है ना, नहीं तो आपका लिखा हुआ नाम गलत माना जाएगा। ठीक है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। आप इसे एपिस सेराना या एपिस इंडिका या फिर आप इसे क्या बोलते हैं, Apis cerana indica, Apis cerana indica के नाम से भी जानते हैं। अब इंडिका शब्द क्यों आया भाई? ये भारत से ओरिजिनेटेड है, हिंदुस्तान से ओरिजिनेटेड है, इंडिया से ओरिजिनेटेड है ना, यानी भारत से इसका उद्गम हुआ है, इसलिए आप इसको क्या बोलते हैं, एपिस सेराना बोलते हैं। छोटी मक्खी होती है, है ना, थोड़ी डार्क कलर की, गहरे रंग की होती है, शांत स्वभाव की होती है, है ना, शांत स्वभाव की होती है, मतलब सिंपल नेचर की होती है, बिल्कुल सिंपल नेचर की है, शांत स्वभाव की है, अटैकिंग नेचर की नहीं होती है, आक्रमणकारी नहीं होती, सीधी सादी होती है, आक्रमणकारी नहीं होती, कभी अटैकिंग नेचर नहीं रखती है ये। कई बार जैसे ये स्वार्मिंग कर रहे होते हैं, अपने छत्ते को छोड़ के दूसरी जगह जा रहे हैं या प्रजनन कर रहे हैं ब्रीडिंग के दौरान, कई बार आप देखते हैं ये उड़ रही होती है। स्वार्मिंग वगैरह क्या होता है अपने बताएंगे बाद में। तो उस समय क्या होता है कि अपने जैसे इनके झुंड के, मतलब ये झुंड जा रहा होता है, अपने उसके बीच में आते हैं तो हमें लगता है यार हमें खाएगी ये, तो हम हाथ पैर चलाते हैं इसे, तो इनको लगता है ये हमें मार रहा है, तो ये अपने सेल्फ डिफेंस में ही अटैक करती है। बाकी अपनी मर्जी से ऐसे नहीं है कि आई और अपनी जो पावर है उसको दिखाने के लिए आपको खा के चली गई या डंक लगा के चली गई, ऐसा नहीं करती, बड़ी सीधे स्वभाव की होती है, गुस्सैल नहीं होती। दूसरा ये माइग्रेटरी नेचर की नहीं होती, अनुक्रमणकारी नहीं होती। ऐसा नहीं है कि किसी एरिया में आपने इसको रख रखा है या नेचुरली है और वहां से ये बोर हो जाती है और उस अपने घर को छोड़ के दूसरी जगह ये चली जाती है, ऐसा भी स्वभाव नहीं है इनका। यानी आ, कहने का मतलब अनुक्रमणकारी नहीं है, माइग्रेटरी नेचर की नहीं है, सिंपल नेचर की है और माइग्रेटरी नेचर की नहीं है, यानी साधारण स्वभाव की है, अटैकिंग नेचर नहीं रखती है, आक्रमणकारी स्वभाव नहीं रखती है और न ही अनुक्रमणकारी होती है, यानी माइग्रेटरी होती है। हमें पालने के लिए दो गुण चाहिए, डोमेस्टिकेशन के लिए, कीपिंग के लिए दोनों गुण चाहिए भाई। एक तो अटैकिंग ना हो, आक्रमणकारी ना हो, एक अपनी जगह को छोड़ के ना जाए। हम आज कोई इनके लिए जो कॉलोनीज है उनकी व्यवस्था करते हैं, हिव्स है, छत्ते हैं, उनकी व्यवस्था करते हैं, और ये कुछ दिनों बाद उसको छोड़ के चला जाए तो फिर अपना तो नुकसान हो जाएगा, इकोनॉमिक लॉस, आर्थिक नुकसान। लेकिन ये ऐसा नहीं करती, छोड़ के नहीं जाती है। ये माइग्रेटरी नेचर की बिल्कुल भी नहीं होती है, अनुक्रमणकारी बिल्कुल भी नहीं। तो पालने के हिसाब से बढ़िया है। लेकिन इसकी प्रॉब्लम ये है कि इसका हनी प्रोडक्शन है, शहद उत्पादन है, वो कम होता है, इसलिए लोग इसको कम पालते हैं, है ना। जो देसी शहद मिलता है वो इसी का, थोड़ा रेट अच्छा होता है इसका। नेक्स्ट हम बात करें एपिस मेलीफेरा। ये हल्की सी अपनी देसी मक्खी से बड़ी होती है, ये भी सिंपल नेचर की है, अटैकिंग नेचर नहीं रखती, आक्रमणकारी स्वभाव ये भी नहीं रखती, ये भी माइग्रेटरी नहीं है, अनुक्रमणकारी ये भी नहीं है। इसका नाम है एपिस मेलीफेरा।
Apis mellifera, Apis mellifera. आप इसे इटालियन बी या यूरोपियन बी के नाम से जानते हैं, यानी इटालियन मक्खी या यूरोपियन मक्खी के नाम से इसको जानते हैं। इटालियन मक्खी भी बोल देते हैं या फिर आप इसे क्या बोल देते हैं, यूरोपियन मक्खी है वो भी बोल देते हैं। इटालियन मक्खी या यूरोपियन मक्खी के नाम से आप इसे जानते हैं। पालने के हिसाब से गुण है भाई, इसमें कोई समस्या नहीं है, तो हम इसका डोमेस्टिकेशन करते हैं। और सबसे ज्यादा चाहे भारत का पूछ ले, विश्व का पूछ ले, इंडिया का पूछ ले, वर्ल्ड का पूछ ले, या हमारे स्टेट का, हमारे राज्य का पूछ ले कि कौन सी मधुमक्खी है, कौन सी बी है जिसको हनी प्रोडक्शन के लिए हम सबसे ज्यादा पालते हैं, मेलीफेरा को, इटालियन बी या यूरोपियन बी को हम सबसे ज्यादा पालते हैं। क्यों? क्योंकि इसका शहद उत्पादन बहुत होता है, क्योंकि इसका शहद उत्पादन है वो क्या है, बहुत ज्यादा होता है। हनी प्रोडक्शन है वो जनरली क्या है, बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, इसलिए हम इसको क्या करते हैं, मेनली है वो पालते हैं। नेक्स्ट है भाई एपिस डोरसाटा। सबसे ज्यादा हनी प्रोडक्शन इसी का होता है। हमारे स्टेट में भी हम इसी को सबसे ज्यादा पालते हैं, हमारे देश में भी हम सबसे ज्यादा पालते हैं, और विश्व में भी आपसे पूछ ले तो आप कौन सा बताओगे, एपिस मेलीफेरा को ही सबसे ज्यादा पाला जाता है। ये है भाई एपिस डोरसाटा, है ना, एपिस डोरसाटा, एपिस डोरसाटा। अब देखो एपिस डोरसाटा होता है ना, इसको वाइल्ड बी भी बोल देते हैं आप। क्या बोल देते हैं, वाइल्ड बी। वाइल्ड बी बोले तो आप इसे जंगली मधुमक्खी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, जंगली मधुमक्खी। क्या बोलेंगे आप इसे, जंगली मधुमक्खी बोल देते हैं, वाइल्ड बी बोल देते हैं। इसके अलावा रॉक बी भी बोलते हैं भाई, रॉक स्टार यही है, रॉक बी भी आप बोल देते हैं, है ना, रॉक मधुमक्खी, सॉरी बीड लिख दिया, रॉक बी भी अपने इसको बोल देते हैं। ये साइज में बड़ी होती है, सबसे बड़ी होती है साइज के अंदर। साइज के अंदर जो सबसे बड़ी मधुमक्खी है वो कौन सी होती है, एपिस डोरसाटा, वाइल्ड भी होती है। अटैकिंग नेचर की है, गुस्सेल स्वभाव की, एक बार छोड़ दी तो ये पीछा नहीं छोड़ती है ना, पीछे भागती रहती है, भागती रहती है, ये पीछा नहीं छोड़ने वाली है, है ना। शाम ढले से पहले ये पीछा नहीं छोड़ेगी, बड़ी गुस्सेल प्रकृति की होती है, यानी अटैकिंग नेचर की होती है। इसका मतलब ये है कि आप इसका डोमेस्टिकेशन की कीपिंग नहीं कर सकते भाई। आप थोड़े से एडवेंचर टाइप के इंसान हैं तो कर लो, पाल लो, आपके में हिम्मत है तो, अदरवाइज तो ये अटैकिंग नेचर की है और दो चार से ज्यादा खा जाएगी तो आपको डॉक्टर के पास भी पहुंचा देगी, है ना, खतरनाक होती है। दूसरा माइग्रेटरी नेचर की है, अनुक्रमणकारी है, मुड़ी स्वभाव की है ये, है ना। मुड़ बन गया तो पूरे की पूरी कॉलोनी छोड़ के चली जाती है, है ना। पहली बात तो हम रिस्क लेना ही नहीं है, दूसरा ले भी ले कोई, वैसे लेते नहीं है कोई, है ना, खतरनाक हो सकती है ये, तो ले भी ले तो ये रुकने वाली तो नहीं है, इसलिए हम इसका कमर्शियली कीपिंग नहीं करते हैं, व्यवसायिक स्तर पर इसको नहीं पालते हैं, ठीक है। हनी प्रोडक्शन तो बढ़िया ही होता है, इसका जो हनी प्रोडक्शन है ना वो तो बढ़िया होता है, लेकिन भाई पालने जैसा गुण इसके अंदर नहीं होता है।
बिल्कुल उपासना मिलेंगे भाई, मिलेंगे, है ना। साथ साथ में बनाते जाओ, जो मिलने चाहिए वो मिलेंगे भी आपको, ठीक है। तो ये है जी ऑपिस एपिस डोरसाटा, तो इसको हम कमर्शियली नहीं पालते हैं। वहीं पे एक मधुमक्खी और भी होती है जिसका नाम है एपिस फ्लोरिया। वो अपनी देसी मक्खी से भी आधी होती है, बहुत छोटी होती है। अपनी जो देसी मक्खी है ना उससे भी छोटी होती है, जिसको आप बोलते हैं एपिस फ्लोरिया। जिसको आप क्या बोलते हैं, एपिस फ्लोरिया बोलते हैं। बहुत छोटी होती है एपिस फ्लोरिया जो होती है, है ना, बहुत छोटे साइज की। आ, हनी उनी कुछ नहीं प्रोड्यूस होता इसे, बहुत छोटी होती है। खेतों में पोलिनेशन तो कर जाती है कुछ ना कुछ, है ना, बाकी मतलब ऐसे कोई हनी प्रोडक्शन नहीं करते हैं और हनी प्रोडक्शन के लिए पाल भी नहीं सकते हैं। एक नंबर पे आप मेलीफेरा पालते हैं, दूसरे नंबर पे सिराना यानी अपनी देसी मक्खी जिसको बोलते हैं, भारतीय मक्खी, है ना, इंडियन भी एपिस सेराना या एपिस इंडिका को भारतीय मक्खी या देसी मक्खी या इंडिजीनियस भी बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा तो यूरोपियन बी से आप शहद उत्पादन करते हैं, उसके बाद अपनी जो देसी मक्खी है इंडिजीनियस बी है उसे करते हैं। एपिस फ्लोरिया को आप ड्वार्फ पर्पल भी, ड्वार्फ रेडिश भी, छोटी बहुत होती है ना, थोड़ा पर्पल कलर भी होता है, तो आप इसे क्या बोल देते हैं, ड्वार्फ रेड भी या ड्वार्फ पर्पल भी, भी बोलते हैं, यानी बोनी लाल अथवा बैंगनी मक्खी, ड्वार्फ पर्पल, ये बीड लिख दिया भाई, ये बी है, ओनली बी है ना, पर्पल बी है ना, ड्वार्फ रेड बी या ड्वार्फ पर्पल बी या बोनी लाल मक्खी या बैंगनी मक्खी, बोनी लाल या बैंगनी मक्खी, है ना, नाम पूछ लिया जाता है इसलिए नाम याद रखना है। शहद तो आपने खाया होगा, खूब मीठा होता है ना शहद। देखो भाई, शहद के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो कौन सा होता है, जो शहद है उसके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है वो कौन सा होता है, शर्करा कौन सी होती है, कुल मिला के आपसे ये बात पूछी गई है। कार्बोहाइड्रेट यानी शर्करा कौन सी होती है। देखो प्रकृति में, देखो मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड पढ़ेंगे आगे, बायोटेक्नोलॉजी भी, सॉरी बायोकेमिस्ट्री भी आप लोग पढ़ेंगे। हॉर्टिकल्चर के अंदर मैं आप लोगों को importance of fruit and vegetable in human diets, मानव आहार में फल व सब्जियां पढ़ाऊंगा, तो वहां पे हम टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट की बात करेंगे, यानी कार्बोहाइड्रेट के प्रकार की बात करेंगे। तो वहां पे हम बात करेंगे कि जो शुगर होता है वो कौन सा कार्बोहाइड्रेट होता है, यानी जो शर्करा होती है वो कौन सा कार्बोहाइड्रेट होता है। मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड दो ही कार्बोहाइड्रेट है, वो शुगर होते हैं, शर्कराएं होती है।
है ना। मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड जो होते हैं वो ही सिर्फ शर्कराएं होती है, मीठी वही होती है मोनोसेकेराइड डाइसेकेराइड। और इस प्रकृति में, इस नेचर में सबसे मीठी शर्करा फ्रक्टोज को मानी जाती है। जो फलों के अंदर आपके कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, फलों में जो शुगर पाया जाता है वो कौन सा है? फ्रक्टोज है। फ्रक्टोज, फैसे फ्रक्टोज फ्रूट है ना, फ्रूट की जो शुगर वो फ्रक्टोज होती है। तो सबसे मीठी जो शुगर होती है, स्वीटेस्ट शुगर इन नेचर, प्रकृति में सबसे मीठी शुगर होती है वो कौन सी मानी जाती है? फ्रक्टोज। और शहद में सबसे ज्यादा फ्रक्टोज होता है। वैसे टोटल जो आपका हनी है ना उसका 86 परसेंट, छियासी परसेंट टोटल जो हनी है उसका 86% क्या होता है? शुगर होता है। शहद में इतना मिठास होता है और उसमें भी सबसे ज्यादा फ्रक्टोज और दूसरे नंबर पे ग्लूकोज होता है, है ना। तो भाई इस वजह से शहद क्या होता है? मीठा होता है, जबरदस्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं जी, अगला है सेरीकल्चर। सेरीकल्चर, सेरीकल्चर को आप रेशम उत्पादन बोल, क्या बोल देते हैं? रेशम उत्पादन। क्या बोल दोगे बेटा जी? रेशम उत्पादन, है ना, सेरीकल्चर। अब कल्चर लग गया तो सोचने की जरूरत ही नहीं है कौन सी लैंग्वेज का है, लेटिन भाषा का है। लेटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, सेरीज प्लस कल्चरा या कल्टस, वही सेम बात। सेरीज जो शब्द है ना इसका अर्थ होता है सिल्क। सेरीज का अर्थ क्या होता है? सिल्क होता है। सिल्क बोले तो रेशम। सेरीज का अर्थ क्या होता है? सिल्क, रेशम, है ना, रेशम। और कल्टीवेशन का मतलब क्या होता है? खेती करना। कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती करना। सेरीकल्चर के शब्द का अर्थ देखो तो सीधी सी बात है, रेशम की खेती करना, है ना, सिल्क प्रोडक्शन की स्टडी करना। इसकी स्टडी करना, सिल्क प्रोडक्शन की स्टडी करना, है ना, ये सॉरी, या फिर सिल्क कल्टीवेशन करना, रेशम की खेती करना या सिल्क कल्टीवेशन करना, सेरीकल्चर। शब्द का अर्थ, वर्ड का लिटरली जो मीन्स होता है, यानी silk cultivation is known as sericulture, यानी रेशम की खेती करना क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है। ये शब्द का अर्थ है। अब सेरीकल्चर की डेफिनेशन लिखनी हो तो हम क्या लिखेंगे? भाई sericulture is a sub branch of agriculture in which study of silk worm domestication and silk production, यानी सेरीकल्चर कृषि विज्ञान की वह उपशाखा है जिसमें रेशम कीट पालन तथा रेशम उत्पादन का अध्ययन किया जाता है। रेशम कीट पालन तथा रेशम उत्पादन का अध्ययन किया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? सेरीकल्चर बोल देते हैं, है ना। डेफिनेशन लिखना है तो मैं यहां लिख देता हूं, sericulture is a sub branch of agriculture in which study of silkworm rearing लिख लो, डोमेस्टिकेशन लिख लो, एक ही बात। रेयरिंग भी लिख सकते हैं, पालना, डोमेस्टिकेशन एंड सिल्क प्रोडक्शन। सेरिकल्चर कृषि विज्ञान की वह उपशाखा है, सॉरी, वह उपशाखा है जिसमें रेशम कीट पालन, रेशम कीट पालन व रेशम उत्पादन का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। देखो भाई, हुआ क्या, चाइना के अंदर, चीन के अंदर कोई महारानी किसी पेड़ के नीचे बैठकर चाय पी रही थी। आपको ही पता है चाय का पीने का जो आनंद सबसे ज्यादा लेते हैं वो चाइनीज और जापानीज लोग ही लेते हैं, ठीक है। नए नए प्रकार की चाय बनाकर पीते हैं वो, ये लेमन टी, ग्रीन टी, है ना, ये सब उधर के ही कॉन्सेप्ट है। वो इसे मेडिसिन के रूप में पीते हैं एक तरह से, है ना, हेल्दी ड्रिंक्स के रूप में पीते हैं। हम तो दूध डाल के पीते हैं, जिससे क्या है, चाय की क्वालिटी है वो इंफीरियर हो जाती है, है ना, और कहीं ना कहीं हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होने की बजाय नुकसानदायक हो जाती है। लेकिन असली चाय का मजा चाइनीज और जापानीज लोग ही लेते हैं। तो महारानी बैठ के भाई किसी पेड़ के नीचे चाय पी रही थी, तो उसकी चाय में इसका कोकुन गिरा। कोकुन क्या होता है बताऊंगा। तो सीधी सी बात है भाई, चाय में कोई चीज गिर जाए तो हम उसको ऐसे निकाल देते हैं, है ना। कई लाडेसर बच्चे होते हैं वो चाय छोड़ देते हैं, वो बात अलग है, लेकिन जनरली तो कोई चीज गिरेगी तो अपने उसको निकाल देते हैं। तो महारानी ने क्या किया, वो निकाला क्वीन ने।
तो उसके अंगुली के ऐसे लंबा धागा आता गया। उसने देखा यार बड़ा फाइन धागा है, माहिन धागा, फाइन बोले तो माहिन पतला, बड़ा फाइन धागा है, माहिन है और बड़ा ब्राइट है, मतलब चमकदार है, है ना, तो बड़े लंबा भी है। तो लंबा धागा मिला, चमकदार और बहुत ही माहिन यानी फाइन, है ना, और साइन लिए हुए, और लॉन्ग स्टेपल था यानी लंबा था। तो उसने राजा को बताया। अब राजा ने क्या किया, सिल्क प्रोडक्शन करवाना स्टार्ट कर दिया और अपनी टेरिटरी में, अपने राज्य में बोल दिया, भाई अगर किसी ने इसकी सूचना कहीं लीक कर दी ना तो सीधा आपको सजाए मौत दी जाएगी। तो अब चाइना ने बहुत लंबे समय तक सिल्क के फाइबर को प्रोड्यूस किया, रेशे को प्रोड्यूस किया, कपड़े बना बना के पूरे विश्व में सोने के भाव बेचे भाई। पूरा विश्व सोचता रहता था यार ये ऐसा कपड़ा बना कैसे लेते हैं, गजब का कपड़ा है। इसलिए इसका जो रेट था ना वो गोल्ड के बराबर था भाई कोई टाइम, इसलिए इसको रॉयल फाइबर बोला जाने लगा, शाही रेशा। बाद में जो बौद्धिस्ट मोको है यानी भगवान बुद्ध के जो अनुयायी है, वो धर्म प्रचार के लिए इस टेरिटरी में गए। उन्होंने देखा हाँ भाई इस तरह से रेशम उत्पादित होता है, तो उन्होंने क्या किया, वहां से निकलते समय जो अपनी बांस की डंडी थी, स्टिक थी जिसके सहारे वो चलते हैं, उसमें कोकुन डाल दिए, है ना, कोकुन डाल के और ये वहां से ये तकनीक है वो लीक कर दी। अब पूरे विश्व के अंदर क्या है, सिल्क का राज खुल गया, है ना। अब आज भी वैसे सबसे ज्यादा सिल्क प्रोडक्शन है वो चाइना ही करता है। सिल्क प्रोडक्शन स्टार्ट कहां से हुआ, चीन से स्टार्ट हुआ, और सबसे ज्यादा प्रोडक्शन भी कौन कर रहा है, चीन ही कर रहा है। लेकिन दूसरे नंबर पे जो सबसे ज्यादा सिल्क यानी रेशम का जो प्रोडक्शन कर रहा है वो कौन कर रहा है, भारत कर रहा है। चीन के बाद दूसरे नंबर पे जो रेशम का उत्पादन कर रहा है वो कौन कर रहा है, भारत है, वो कर रहा है। कल को आप इंसेक्ट पढ़ेंगे एंटोमोलॉजी में, तो उस समय आप एक बात पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे कि कीट दो तरह के हैं, उनकी जो लाइफ साइकिल है, जीवन जो चक्कर है, उसके आधार पर इंसेक्ट को आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर देते हो। कीटों को उनके जीवन चक्कर के आधार पर आप उसे कितनी श्रेणी में डिवाइड कर देते हो, दो श्रेणियों में डिवाइड कर देते हो। एक में तो क्या होता है जी, जो एग होता है अंडा, वो किसमें कन्वर्ट होगा, लार्वा में। में भी लिख दूंगा, लार्वा से कन्वर्ट होता है प्यूपा में, है ना, और प्यूपा से कन्वर्ट होता है अडल्ट में, अडल्ट में यानी अंडा, और अंडा से बनता है जी लार्वा, और लार्वा से बनता है प्यूपा। क्या होता है बात करते हैं, और उसके बाद बनता है वयस्क बनता है। बड़ी सिंपल सी बात है, एक अंडा तो आप जानते ही हो।
इसमें जो इंसेक्ट है वो एक्टिव तो नहीं है ना, अंडे के अंदर है, ये एक्टिव स्टेज नहीं होती एक तरह से। अब देखो डोरमेंट भी नहीं होती है लेकिन एक्टिव स्टेज भी नहीं होती है, मतलब नुकसान देना, मैं एक्टिव नहीं बोल के बोल दूं कि डैमेजिंग स्टेज नहीं होती, नुकसान नहीं करती। लार्वा जैसे ही अंडे से बाहर निकलेगा जीव उसको लार्वा, यानी जैसे अपना चाइल्डहुड होता है ना, बचपन जो होता है, वैसा इनका बचपन लार्वा है, ठीक है। तो लार्वा अवस्था आती है। लार्वा के बाद जब ये क्या है अडल्ट में बदलने वाले होते हैं, वेस्ट में, यानी रिप्रोडक्शन के लायक होते हैं, प्रजनन के लायक होते हैं, जनन के लायक होते हैं, वो अडल्ट होती है। तो अडल्ट बनने से पहले ये एक रेस्टिंग स्टेज में जाते हैं, यानी सुसुप्त अवस्था में, आराम की अवस्था में जाते हैं, जहां पे ये कोई भी क्रिया नहीं करते हैं, डीएक्टिवेट हो जाते हैं, यानी ये रेस्ट चाहते हैं अभी, फिर अगली स्टेज में जाएंगे। तो ये क्या करते हैं, जब रेस्ट स्टेज में जाते हैं, आप जैसे दिन में सोते हैं तो क्या करते हैं, घर में वो कोना ढूंढते हैं अंधेरे वाला जिसमें आपको कोई डिस्टर्ब नहीं कर दे, कोई परेशान नहीं कर दे। तो वैसे ही जब ये रेस्टिंग के अंदर जाते हैं ना, तो अपने को सुरक्षित करने की कोशिश करते हैं। बेचारे इस सिल्क ने भी क्या किया, सिल्क वॉर्म ने भी भाई, जो रेशम का कीट है उसने भी क्या किया, अपने को सुरक्षित करने के लिए अपने चारों ओर क्या किया, अपनी जो सलाइवा है, लार है, उसको इसने मतलब छोड़ा, और इसकी लार के अंदर, सलाइवा के अंदर फेब्रिन प्रोटीन होता है, फेब्रिन प्रोटीन होता है। ये जो फेब्रिन प्रोटीन होता है ना, ये जैसे ही हवा के संपर्क में आता है सॉलिड हो जाता है, यानी धागा बन जाता है। तो इसने अपने चारों ओर प्रोटेक्टिव लेयर है वो बना ली। अब देखो मजेदार बात क्या होगी, अभी अपने बात करेंगे। तो ये क्या करते हैं, ये प्यूपा के अंदर अपने चारों ओर प्रोटेक्शन लेयर जो बनाते हैं ना, वही सिल्क होता है, है ना, जो इसकी लार से प्राप्त होता है। अब आपसे दो चीजें पूछी जाती है कि जो सिल्क है वो इंसेक्ट की कौन सी स्टेज से मिलता है, कीट की कौन सी अवस्था से, तो प्यूपा अवस्था से मिलता है। कौन से भाग से ये बनता है भाई, इनकी सलाइवा से, इनकी लार से बनता है, इनकी सलाइवा से, इनकी लार से बनता है, ठीक है। अब इसको प्राप्त कैसे करते हैं वो अभी बताते हैं। ऐसे इंसेक्ट जिसमें ये चार अवस्थाएं होती है उसे पूर्ण रूपांतरण वाला कीट कहते हैं। उसे आप क्या बोलते हैं, पूर्ण रूपांतरण कीट बोलते हैं, पूर्ण रूपांतरण कीट बोलते हैं, complete metamorphic insect, complete metamorphic insect, है ना, पूर्ण रूपांतरण कीट है वो इसे कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें चार स्टेजेस है। अब कुछ कीट ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर एग से बनता है निम्फ।
निम्फ बोले तो लार्वा ही, निम्फ बोले तो लार्वा ही बनता है, ठीक है। लार्वा से सीधा अडल्ट बनता है, प्यूपा स्टेज नहीं होती, आराम की अवस्था नहीं होती है। यानी अंडा, अंडे से बनेगा निम्फ, निम्फ बोले तो मैंने क्या बोला, लार्वा, और उसके बाद क्या बनता है जी, वेस्क बनता है। इसको हम इनकम्प्लीट मेटामॉर्फिक इंसेक्ट यानी अपूर्ण रूपांतरण वाला कीट बोलते हैं, अपूर्ण रूपांतरण वाला कीट बोल, अरूपांतरण कीट बोलते हैं, अपूर्ण रूपांतरण कीट यानी इनकम्प्लीट मेटामॉर्फिक इंसेक्ट आप इसको बोलते हैं, समझ गए। तो ये अपूर्ण रूपांतरण वाला कीट होता है, ठीक है। तो हमें तो बात करनी थी इसकी। अब देखो हम क्या करते हैं, इसने प्रोटेक्टिव लेयर की इसलिए बनाई ताकि इसको कोई नुकसान न पहुंचा सके। लेकिन अगर हमें सिल्क प्रोड्यूस करना है, रेशम प्रोड्यूस करना है, तो भाई अब क्या करना पड़ेगा, प्यूपा स्टेज पे यहां से कलेक्शन करना पड़ेगा, यानी प्यूपा अवस्था से हमें संग्रहण करना पड़ेगा। अगर ये प्यूपा अडल्ट में बदल गया तो ये क्या करेगा, यहां ब्रास्ट, यानी ये क्या करेगा, इस धागे को तोड़ देगा छोटे छोटे टुकड़ों में, और वयस्क है वो बाहर आ जाएगा और वो प्रजनन का काम करके फिर से नई संतति बनाएगा, नई जनरेशन है वो तैयार करेगा। फिर वो आपके धागा कोई काम का नहीं रहेगा। आप क्या करेंगे, इस प्यूपा को इकट्ठा करेंगे, गर्म पानी में डालेंगे और मार देंगे। जो इसने सुरक्षा बनाई वो इसकी मृत्यु हो गई भाई, जो इसने सुरक्षा बनाने का काम किया वो ही इसकी मृत्यु का कारण हो गया। देखो भाई, नेचर की, प्रकृति की बड़ी आयरनी हुई इसके साथ, विडंबना हुई प्रकृति की। तो इसने जो प्रोटेक्टिव लेयर बनाई वो ही इसका मृत्यु का कारण बन जाती है। तो हम इसको कलेक्ट करके गर्म पानी में डालते हैं, उसको स्टीपलिंग बोलते हैं, कल लिखवाएंगे, स्टीपलिंग बोलते हैं। फिर हम, अब ये मर गया, अब कोई चिंता नहीं है क्योंकि ये धागा नहीं टूटेगा। अब जब भी हमें फुर्सत होगी तो हम इसके धागे को कलेक्ट कर लेंगे। इसके धागे को कलेक्ट करना रीलिंग कहलाता है। क्या कहलाता है, रीलिंग। तो स्टिपलिंग और रीलिंग है वो कल आपको बता देंगे क्या होता है, वैसे मैंने मोटा मोटा बता दिया है, ठीक है। बाकी जो अपना अभी सेरीकल्चर है उसमें कई प्रकार की आपको जानकारी देनी है, वो कल की क्लास में आपको देंगे, है ना। Okay, thank you.